फोटोज के बाद अब वायरल हो रहा है Alia Bhatt और रणबीर की शादी का कार्ड। इस दिन होने वाली है शादी। Amitabh Bachchan ने के बी सी के सेट पर किया खुलासा, पत्नी जया का फोन नंबर किस नाम से कर रखा है सेव। भूल भुलैया टू के बाद हेरा फेरी थ्री पर भी पड़ी है कार्तिक आर्यन की नजर। क्या बॉलीवुड के खिलाड़ी बनना चाहते हैं Kartik? Tanhaji the unsung warrior के पोस्टर्स देखकर एक्साइटेड हुए फैंस के जबरदस्त कमेंट्स। Salman Khan के शो बिग बॉस में Siddharth Shukla के स्टारडम से बुरी तरह से चिढ़ते हैं Paras Chhabra. Abu Malik ने किया ये खुलासा। Hello guys, this is Sonam. आज मैं फिर से हाजिर हूं बी टाउन की कुछ गॉसिप्स के साथ। तो किस बात का है इंतजार, करते हैं शुरुआत। बॉलीवुड का मोस्ट पॉपुलर कपल यानी कि Ranbir Kapoor और Alia Bhatt की लव स्टोरी किसी से छिपी नहीं है। बीते दिनों ही खबर आई थी कि दोनों जल्द ही शादी करने वाले हैं, तो क्या इंतजार खत्म हो गया है? जी हाँ, बताते हैं कि इस कपल ने शादी करने का फैसला कर लिया है और शादी का कार्ड भी सामने आ चुका है। इससे पहले भी दोनों की वरमाला पहने हुए एक फोटो वायरल हो रही थी। जब इस फोटो का पता लगाया गया तो पता चला कि ये फोटो फेक निकली। तो क्या ये शादी का कार्ड भी फेक है? ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा। बिग बी इन दिनों टीवी का शो कौन बनेगा करोड़पति ग्यारह को होस्ट कर रहे हैं और हाल ही में एक एपिसोड में Amitabh Bachchan ने कंटेस्टेंट्स के साथ पर्सनल लाइफ से जुड़ी हुई कई सारी बातें की, लाइफ से जुड़े हुए कई सारे खुलासे किए, जिसे उन्होंने सभी के साथ शेयर भी किया। उन्होंने बताया कि उनकी पत्नी यानी कि जया बच्चन का नंबर उनके फोन में किस नाम से सेव है। Amitabh Bachchan ने बताया कि उन्होंने पत्नी का नंबर शॉर्ट फॉर्म में जे बी के नाम से सेव किया हुआ है। इससे पता चलता है कि Amitabh Bachchan जया को प्यार से जे बी बुलाते हैं। लगता है कि कार्तिक आर्यन बॉलीवुड के दूसरे अक्षय कुमार बनने की कोशिश कर रहे हैं। यही वजह है कि वो अक्षय कुमार की कोई भी फिल्म हाथ से जाने का मौका नहीं दे रहे। ये बात तो सबको पता ही है कि अक्षय कुमार और विद्या बालन स्टारर भूल भुलैया के सीक्वल में भी कार्तिक आर्यन मेन लीड में नजर आने वाले हैं। लगता है कि अक्षय कुमार की एक फिल्म से कार्तिक आर्यन का मन नहीं भरा है, तो वहीं अब अक्की की एक और फिल्म को हथियाने के मन में है। यहाँ हम अक्षय कुमार की सुपरहिट फिल्म हेरा फेरी थ्री की बात कर रहे हैं। वेल, इस फिल्म की अभी तक अनाउंसमेंट नहीं हुई है कि इसमें कार्तिक आर्यन होंगे या नहीं। बॉलीवुड के सिंघम Ajay Devgn ने अपनी upcoming film Tanhaji the unsung warriors के तीन पोस्टर्स जारी किए हैं, जिसे देखकर फैंस काफी एक्साइटेड नजर आए हैं। Ajay Devgn ने फिल्म के पहले पोस्टर में अपना लुक शेयर किया था और दूसरे पोस्टर में उन्होंने सैफ अली खान का लुक भी फैंस के सामने पेश कर दिया है। और अब तीसरे पोस्टर में Ajay Devgn और सैफ अली खान एक दूसरे को टक्कर देते हुए दिख रहे हैं। पोस्टर देखने के बाद फैंस फिल्म का बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं।
Bigg Boss तेरह में पिछले एपिसोड में Salman Khan ने Abu Malik को घर से बेघर कर दिया। अबू ने घर से बाहर आते ही पारस छाबड़ा के बारे में चौंकाने वाले खुलासे किए हैं। बातों ही बातों में Abu Malik ने इस बात का खुलासा कर दिया है कि पारस छाबड़ा Siddharth Shukla से क्यों डरते हैं। पूछे जाने पर Abu Malik ने बताया कि पारस छाबड़ा Siddharth Shukla की पॉपुलैरिटी से बहुत ही ज्यादा डरते हैं। Siddharth Shukla की पॉपुलैरिटी शो में नजर आती है और यही वजह है कि पारस Siddharth Shukla से काफी इनसिक्योर हैं। वेल, दोस्तों, आज के ही बस में बस इतना ही। कल फिर कुछ और गॉसिप्स के साथ मैं हाजिर होंगी, लेकिन तब तक के लिए आप हमारी इस वीडियो को लाइक, शेयर और अच्छे वाले कमेंट्स करना बिल्कुल मत भूलिएगा। And the last drill you know, subscribe करना भी मत भूलिएगा।